नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस वर्ड इंडिया और मैं हुआ के साथ निहा परिहार अब सभी दर्शेवों का स्वागत हैं हमारे स्खास कारिक्रम निर्वात्री स्पेशल बेड़ नौरात्री का पावन पर चल रहा है सभी मां की भक्ती में सरबोर नजर आ रहे हैं और आज हम अपने इस खास कारिक्रम में बात करेंगे नौरात्री के पाचवे दिन के बाए चैत्र नौरात्री के पाचवे दिन माद्दुर्गा के सकंद माता रूप की पूजा की जाती है सास्त्रों के अनुसार इनकी कृपा से मूड भी ज्यानी हो जाता है पहाड़ों पर रहकर सांसारिक जीवों में नौवचेतना कर निर्माड करने वाली देवी हैं सकंद माता सकंद कुमार कार्थके की माता की कारण इन्हें सकंद माता के नाम से जाना जाता है इनकी उपासना से भक्त की सारी इक्षाएं पूरी हो जाती हैं और भक्त को मोक्ष प्राप्त होता है देवे स्कंद माता वादसली की मूर्ती हैं तरसल माता के इस रूप से साधक ये विचार कर सकते हैं कि उन्हें किसी तरह की हानी कोई भी व्यक्ति नहीं पहुचा सकता है अनिता मा क्रोध में आकर अपने साधक भक्तिया पुत्र को नुकसान पहुचाने वाले का सर्वस्व मिटा सकती हैं पुराणों के अनुसार जब इंद्र कार्थिके को परिशान कर रहे थे तब मा ने उग्र रूप धारण कर लिया था और मा चार भूजा और शेर पर सवार होकर प्रकट हुई थी मा ने कार्दिके को गोद में उठा लिया इसके बाद इंद्राधी देवताओं ने मा के सकंद माता रूप की अराधना की थी सकंद माता की अराधना करने से संतान सुख की प्राप्ति भी होती है नवरात्री के पाचवे दिन लाल चुंदरी, पास्तरा के फल, सुहाग का समान और धान या चावल से माता की गोद भरनी चाहिए इससे माँ खुश होती है और भक्तों को संतान प्राप्ती का आशिरवात देती है मा कमल के आशन पर विराजमान रहती है इसी कारण इन्हें पदमासना देवी भी कहा जाता है मा का वाहन सिंग है वहीं पाचवे दिन का शास्तरों में माता का विशेश महत्व बताया गया है नरात्री के पाचवे दिन सबसे पहले सनान करें और साफ कपड़े धारण करें और अब घर के मंदिर या पूजा स्थान में चौकी पर स्कंद माता की प्रतिमा को स्थापित करें गंगा जल से शुधी करन करें फिर एक कलश में पानी लेकर उसमें कुछ सिक्के डालें और उसे चौकी पर रखें उसके बाद पूजा का संकल पलें स्कंद माता को सफेद रंग बहुत पसंद है इसलिए हो सके तो नहरात्री के पाचवे दिन सफेद रंग के कपड़े पहन कर मा को केली का भूग लगाए ऐसी मानिता है कि ऐसा करने से मानिरोगी रहने का अशिरवाद देती है मा की अरादना से विशोध चक्र के जागरित होने वाली सिध्या स्वता प्राप्त हो जाती है और मा की प्रेम भाव से अरादना करने पर भक्तों को हर प्रकार के सुक्षान्ती की प्राप्ती होती है इस घोर भव सागर के सभी दुखों से मुक्ती पाकर मोक्ष का मार्ग दिखलाने वाली एक ही ऐसी माता हैं जो अपने भक्त को सभी पापों से मुक्त कर शमा करके मोक्ष का द्वार दिखाती है हमारे इस खास काई क्रिम दोरात्रे स्पेशल में पिलाल इतना ही मातरानी की क्रिमा आप सभी दर्शुपों पर यूगी बड़ती रहें जय बादा